hello dosto, welcome to my channel. दोस्तों, जब मैंने civic का ओनरशिप रिव्यू बनाया था और उसमें CNG का mileage लोगों को बताया था तो लोगों को भरोसा नहीं है। उन लोगों ने मेरे को कमेंट करके बोला था कि आप इसकी फुल टैंक करा के CNG का फिर इसकी एवरेज निकालें। तो वही अब हम करने वाले हैं। गैस अभी इसमें ख़त्म होने वाली है, एकदम एंड पे है। फिर हम इसको ज़ीरो कर देंगे वहाँ से। अब इसमें कुछ किलोमीटर बता रहा है, वो कोई दिक्कत नहीं, वो हम इसको ज़ीरो कर देंगे। और दोस्तों, इसमें हाईवे और थोड़ी सिटी मिक्स चलेगी। अभी आप गैस की लाइट्स वगैरह देख सकते हैं जो ब्लिंकिंग कर रही है, जिसमें गैस ऑलमोस्ट ख़त्म जैसी हो चुकी है, कुछ किलोमीटर की चल सकती है। जब ब्लिंकिंग होती है तो कम पंद्रह किलोमीटर जैसी चल जाती है, जिसमें से मैंने बारह तेरह किलोमीटर इसको चला दिए। और अभी आने वाला है CNG पंप, तो हम इसको करा लेते हैं फुल। फिर आपको आइडिया आ जाएगा कि आप पेट्रोल पंप पे, गैस पंप पे आप देख लोगे कि क्या भाव इसकी गैस है, उसको आप निकाल भी सकते हो कि एवरेज क्या निकल रही है और क्या रुपया किलोमीटर ये पड़ रही है। और ये है honda civic, जिसमें 1.8 cc का पेट्रोल इंजन आता है और हमने इसको करा रखी है CNG। इसमें CNG किट जो इंस्टॉल की गई है वो सीक्वेंशियल किट है, जिसमें आपको एवरेज वगैरह भी थोड़ी बेटर आती है और आपको पिकअप वगैरह भी अच्छी आती है। पेट्रोल और CNG में इसमें ज़्यादा कुछ आपको फ़र्क नहीं लगेगा और अच्छी इसकी पिकअप वगैरह भी अच्छी आती है। तो अभी हमने चालू कर देते हैं इसको फिलअप करना भी, पाइप वगैरह हमने इंस्टॉल कर दी है और अभी पेट्रोल पंप वाला चालू कर रहा है और ये जीरो से स्टार्ट हो रही है, देख सकते हैं आप। तो दोस्तों, ये 12 किलो का सिलेंडर है इसमें, जिसमें 10 किलो गैस आती है और अगर प्रेशर अच्छा हो तो थोड़ी सी ज़्यादा भी आ सकती है। बाकी आप देख सकते हैं अभी गैस इसमें जा रही है, 200 के करीब हो भी चुकी है और ये ऑनलाइन पंप है तो इसका प्रेशर भी काफ़ी अच्छा है, तो आपको 10 किलो से तो ऊपर ही जाएगी। और फिर दोबारा मैं इसको जब ख़त्म हो जाएगी दोबारा फिलअप कराऊंगा तो आपको पता भी चल जाएगा कितना किलोमीटर चली और क्या एवरेज पड़ रही है। ये ऑनलाइन भी देख सकते हैं आप। तो दोस्तों, ये 500 के करीबन आ चुकी है, आप देख सकते हैं 500 कुछ तीस रुपये की इसमें गैस आ चुकी है। अभी प्रेशर अच्छा है तो 10 किलो से ऊपर गैस आ चुकी है। तो दोस्तों, ऑलमोस्ट इसका जो सिलेंडर है CNG गैस का वो ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो चुका था। तो अब हम इसमें देख लेते हैं 537 की इसमें गैस हुई है। अब हम इसका ट्रिप मीटर कर देते हैं ज़ीरो, जिससे आपको एग्जैक्ट आइडिया आ जाएगा कि कितना किलोमीटर चली है। ये दिख नहीं रहा है, थोड़ी मैं लाइट कम कर देता हूँ इसकी, तो आपको ज़ीरो दिखे कंप्लीट। और अभी ये इसमें कुछ 661 हो रही है, ये इसका किलोमीटर जो चला हुआ है। और अभी हम इसको कर देते हैं ज़ीरो, ये हो गया ज़ीरो। अब हम दोस्तों इसको चलाना शुरू करते हैं। और दोस्तों अभी नाइट हो रही है, तो मैं जैसे जॉब करता हूँ वहाँ पे मेरे करीबन मेरे को एक ट्रिप मेरे को सत्तर किलोमीटर जैसी पड़ जाती है तो आपको दो दिन में दो तीन ट्रिप होगी तो मेरे को इसका आपको आइडिया आ जाएगा कि कितना किलोमीटर चल जाती है फुल CNG में। अभी इसमें हम चल चुके हैं करीबन दो ढाई किलोमीटर चल चुके हैं। अभी हमको बहुत जाना है और अभी आप देख सकते हैं इसमें एसी भी चालू है। एसी इसमें चालू है, पच्चीस पे कर रखी है, ज़्यादा लो पे नहीं कर रखी है। और एसी हमेशा इसमें हम चालू ही रखते हैं और एसी के साथ में ही आपको एवरेज इसमें पता चलेगी कि एसी के साथ में किस प्रकार की एवरेज दे रही है। अभी मुझे घर जाना है और फिर सुबह मैं वापस आऊँगा जॉब के लिए और फिर शाम को रिटर्न जाऊँगा, तो करीबन ये आपको 200 किलोमीटर जैसा मेरा हो जाएगा तीन तीन ट्रिप में। तो आपको पता चल जाएगा कि मतलब कितनी गैस आ रही है। और मैं ऐसा होगा तो मैं पेट्रोल डला के भी इसमें पूरी आपको एवरेज दिखा दूँगा कि किस प्रकार से कितनी ये चल रही है। अभी नाइट है तो मैं ज़्यादा इसको चला भी नहीं सकता। बाकी आप देख सकते हो कि साठ के करीबन चल रही है और इसकी अभी आप देख सकते हो चार के चार पॉइंट इसमें पूरे हैं। और आप किलोमीटर भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि कितने किलोमीटर ये चल चुकी है। अभी तो ये पंद्रह किलोमीटर चल चुकी है और पंद्रह किलोमीटर में अभी तक आप इसका एक भी पॉइंट नहीं गया। इसका एक पॉइंट लगभग तीस किलोमीटर आस के आसपास चल जाता है। इसका जो थर्ड पॉइंट और जो लास्ट पॉइंट है वो ही अच्छा चलता है। अभी देख लो दोस्तों, इसका पैंतीस किलोमीटर इसमें हो चुका है ट्रिप। अभी देखते हैं कि पॉइंट कितना है। तो देखो इसमें तीस किलोमीटर के लगभग चली है गाड़ी, तो एक पॉइंट इसका उतर चुका है। तो आप देख सकते हैं इसी प्रकार से आप एवरेज लगा सकते हैं, क्योंकि इसका जो पहला पॉइंट होता है वो थोड़ा तीस किलोमीटर के आजू बाजू निकल जाता है। फिर दूसरा जो पॉइंट है वो करीबन आपके चालीस या पचास किलोमीटर के समथिंग निकल जाता है। फिर तीसरा जो चौथा आता है वो भी साठ के करीबन निकल जाता है। जो चौथा होता है वो थोड़ा ज़्यादा चलता है इसमें। तो अभी हम देख लेंगे कि आपको लास्ट में कितना चलती है। और मैं इसके एवरेज वगैरह में ही चला रहा हूँ। अभी आपको देख सकते हो साठ के करीबन चल रही है। और क्योंकि नाइट है वगैरह तो हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेते, हम इतने चलाते हैं क्योंकि हमारा तो रोज़ का अप डाउन है। अभी आप देख सकते हो, hello dosto, अभी आप देख सकते हो ये है दूसरा दिन, मैं अभी नाइट में जा रहा हूँ वापस। तो मैंने जो दिन में चलाया था तो मैंने दिन में सॉरी दिखा नहीं सका। अब मैं आपको रात को दिखा देता हूँ कि कितनी चल चुकी है। अट्ठाईस पे एसी की एसी चालू है एसी। अभी इसका लास्ट पॉइंट है और एक सौ इकहत्तर किलोमीटर की गाड़ी चल चुकी है CNG के अंदर।
ये ऐसे करते मस्त हो जाता नहीं
अभी अब अब इसमें भी लोग बोलेंगे कि तुमने दिन का क्यों नहीं देखा। दोस्तों इसमें मेरा कोई फ़ायदा कोई नुकसान नहीं है। अगर आपको civic पसंद हो तो लो, कोई civic नहीं पसंद हो तो नहीं लो। मैं खाली आपको एक जानकारी देना चाहता हूँ, इसमें मेरा कोई प्रॉफिट नहीं है कि आप CNG ये civic लो चाहे मत लो। तो मैं आपको एकदम सही नॉलेज बता रहा हूँ। मैंने जो किलोमीटर जो इसमें निकले हैं एक्चुअली वही बता रहा हूँ। ज़्यादा बताने से कम बताने से इसमें मेरा कोई फ़ायदा नुकसान नहीं है कि गलत नॉलेज देने से कि मेरा कोई फ़ायदा हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। जितनी किलोमीटर एक्चुअल चलती है मैं वही बताऊँगा। और आप देख सकते हैं इसमें अभी एक किलोमीटर हो चुके हैं।
हम्म, आपके हो चुके हैं एक सौ इक्यासी किलोमीटर इसमें हो चुके हैं और अभी इसका जो पॉइंट है वो भी ब्लिंकिंग चालू हो गया है। अभी देखते हैं कितनी और चलती है। ये ब्लिंकिंग होने के बाद में भी आपको करीबन ये आपको पंद्रह सोलह किलोमीटर या बीस किलोमीटर तो निकाल देती है आराम से। अभी हम देख लेते हैं कि कितना निकालेगी। लगभग आप देख सकते हैं इसमें एक सौ बयासी किलोमीटर अभी ये चल चुकी है। लगभग 200 ये वैसे तो ज़्यादा भी निकाल देती है कभी-कभी, लेकिन अभी एसी चालू है और थोड़ी सिटी में भी, मेरा घर क्या है थोड़ा सिटी के अंदर भी है, तो आप मान सकते हो कि 30% ये सिटी में चली है और बाकी सत्तर परसेंट आपको ये हाईवे पे चली है, इसलिए निकाल रही है। बाकी आपको सिटी में अगर ये होती तो ये आपको एक सौ एक सौ सत्तर करीबन ही निकालती, डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर। अभी आप देख सकते हो कि दो सौ एक किलोमीटर भी हो चुका है इसमें और अभी ये लाइट इसकी अभी भी ब्लिंकिंग ही कर रही है। अभी इसकी फिर इसके बाद में इससे ज़्यादा ख़त्म होगी तो साउंड आने लग जाएगा, जिसके बाद में तो ये ऑलमोस्ट ख़त्म ही हो जाती है, एक किलोमीटर भी नहीं चलती। वो तो मैं करूँगा नहीं क्योंकि दोस्तों अभी मेरे पास इसमें पेट्रोल भी देख सकते हो, दो ही पॉइंट है पेट्रोल के, तो पेट्रोल भी इसमें थोड़ा कम है। तो अभी मैं इसको करा देता हूँ। अभी CNG पंप आएगा करीबन चार के पाँच किलोमीटर बाद में, तो वहाँ पे इसमें फ्लिप करा देता हूँ क्योंकि यहाँ पे चलते चलते अभी मेरे पास ये अट्ठारह, सोलह सत्रह किलोमीटर चल चुकी है और इसमें गैस ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुकी है और मैं इसमें दूसरी बार गैस डलाऊंगा, फुल कराऊंगा, तो आप उससे भी समझ सकते हो कि इसमें कितनी गैस बची हुई थी कि नहीं थी। अब देखो दोस्तों 205 किलोमीटर ये चल चुकी है और सामने आ गया है पेट्रोल पंप। तो अब हम इसमें फिलअप करा के देख लेते हैं, वापस फुल करा के कितनी कितनी गैस कंज्यूम की है ये 205 किलोमीटर चलने में। कुछ किलोमीटर की गैस इसमें हो सकती है दोस्तों, तो वो भी हम देख लेते हैं। अब इसको हम फुल करा देते हैं। 205 किलोमीटर आप देख सकते हैं दोस्तों, इसमें कोई चेंज नहीं किया है। अगर आप साइड का किलोमीटर देखोगे तो भी वही, और एसी भी चालू है और ये पॉइंट भी अभी ब्लिंकिंग कर रहा है। पॉइंट में अभी भी ये दो चार किलोमीटर हद से ज़्यादा अगर मान सकते हो तो पाँच किलोमीटर, इससे ज़्यादा इसमें अभी नहीं चल सकती। अब इसमें हम दोबारा गैस फुल करवा देते हैं। ये दिख रहा होगा आपको चार सौ, साढ़े चार सौ के करीबन पहुंच चुकी है। उस दिन आपको कल आई थी इसमें पाँच सौ सैंतीस के करीबन गैस आई थी, वो देख लेना वीडियो के पीछे से मैं। और अभी हम देख लेते हैं, ये आपको पाँच सौ तीस मतलब सात के इसमें थोड़ी बहुत गैस मामूली बच सकती है, बाकी इसमें गैस पूरी ख़त्म हो चुकी है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको ये वीडियो, प्लीज़ मुझे कमेंट में बताएं। और अगर आपको स्विक लेनी हो तो अगर आप मेरा वीडियो देखना चाहें तो आप देख सकते हो उसके अंदर आपको ट्रू ओनर एक्सपीरियंस भी दिया गया है। और जबकि इस गाड़ी को मैं खुद भी चला रहा हूँ, कम से कम मेरे को चलाते इसको दो ढाई महीना हो गया। ये दोस्तों ने किसी ने मेरे को कहा कि CNG का वीडियो आप बना के डालिए, इसलिए मैं डाल रहा हूँ। और आप कहोगे तो मैं इसका पेट्रोल के एवरेज का भी वीडियो डाल सकता हूँ। और दोस्तों मैंने इसकी पेट्रोल में एवरेज वैसे तो निकाली नहीं, पर इसमें डलवा के मैंने महसूस किया है कि ये आपको कम से कम आपको बारह से तेरह चौदह तक ये एवरेज दे देती है। और ज़्यादातर मेरा हाईवे पे रन होता है तो इसलिए मेरे को दे देती है। बाकी नॉर्मल एकदम सिटी सिटी में चलाएंगे तो भी आपको दस के करीबन तो एवरेज ये पेट्रोल में दे ही देगी। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो please subscribe my channel. Thank you dosto watching for.